Hello everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Auto ETFs की। भारत के पहले Auto ETFs 5 January से Investing के लिए open है, तो इस टॉपिक को हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि क्या आपको इसमें invest करना चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम बात करें लेटेस्ट न्यूज की, तो भारत में पहली बार Auto ETF को लॉन्च किया गया है। Auto ETF आप बहुत ही आसान भाषा में समझ सकते हैं कि ये ऑटो कंपनीज के शेयर का Mutual Fund है, जिसको कि आप एक स्टॉक एक्सचेंज पे एक शेयर की तरह खरीद और बेच सकेंगे। तो भारत में पहली बार इसको लॉन्च किया गया है Nippon India के द्वारा और ICICI Pru Mutual Fund के द्वारा। हालाँकि दोनों ही कंपनीज क्लेम कर रही हैं कि इनके द्वारा लॉन्च किया गया Auto ETF भारत का पहला है, लेकिन जैसा कि दोनों ही जो ETF हैं वो फिफ्थ January को सब्सक्रिप्शन के लिए open हुए थे, तो हम एक तरह से बोल सकते हैं कि दोनों ही भारत के पहले Auto ETF हैं। हालाँकि अगर इनकी क्लोजिंग की बात की जाए तो ICICI Pru का जो Auto ETF है वो 10 January को क्लोज होगा और Nippon का जो Auto ETF है वो 14 January को क्लोज होगा। तो क्योंकि आईसीआईसीआई का जो Auto ETF है वो पहले क्लोज हो रहा है तो उसकी अलॉटमेंट भी पहले होगी और वो लिस्ट भी होपफुली पहले होगा, तो हो सकता है कि आने वाले टाइम में इसको भारत का पहला Auto ETF बोला जाए। तो अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास डीमैट अकाउंट होना चाहिए, तो आप अपने ब्रोकर के थ्रू या डायरेक्टली इन कंपनीज को अप्रोच करके इसमें अप्लाई कर सकते हैं न्यू फंड ऑफर में। और उसके बाद जब अलॉटमेंट हो जाएगी तो ये स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट हो जाएगा उसके कुछ दिनों में, और उसके बाद आप इसको एक शेयर की तरह खरीद और बेच पाएँगे। और अगर ये दोनों ही ETF की बात की जाए तो ये open ended scheme है और इसकी जो परफॉर्मेंस है वो Nifty Auto Index के अगेंस्ट ट्रैक की जाएगी, यानी कि आप मोटा-मोटी मान सकते हैं कि जितना Nifty Auto Index रिटर्न देता है उतनी ही रिटर्न इसमें पाने की कोशिश की जाएगी। हालाँकि थोड़ा बहुत इसमें ट्रैकिंग गैप्स हो सकते हैं। और इस जो Auto ETF में 15 stocks इंक्लूडेड होंगे, जिसमें कि लार्ज व्हीकल मैन्युफैक्चरर होंगे, Auto ancillaries होंगे, tyre makers होंगी और कार कंपनीज वगैरह होंगी। और जो इसकी expense ratio यानी कि जो चार्जेस होंगे वो 20 basis points के आसपास होंगे दोनों ही जो Auto ETF है Nippon और ICICI Pru के दोनों के ही। तो आप बोल सकते हैं कि लगभग 0.2% per annum के चार्ज इसमें लिए जाएँगे। और अब अगर बात की जाए कि भाई इसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या होंगे, यानी कि इसमें कौन-कौन से शेयर इंक्लूड होंगे, तो ये जो Auto ETF है ये Auto Index को फॉलो करेगा और जैसे जैसे Auto Index में चेंजेस होंगे उस हिसाब से Auto ETF में भी शेयर्स बदले जाएँगे। लेकिन अभी के हिसाब से इसमें ये 15 कंपनीज इंक्लूडेड हैं, जिसमें कि सबसे ज्यादा वेटेज मारुति सुजुकी की है 19% के आसपास, उसके बाद टाटा मोटर्स, महिंद्रा एंड महिंद्रा, फिर बजाज ऑटो, आयशर मोटर्स, हीरो मोटोकॉर्प, इस तरह से कुछ टायर कंपनीज हैं, कुछ Auto ancillary कंपनीज हैं, कुछ प्योर ऑटो कंपनीज हैं और कुछ मैन्युफैक्चरिंग, फॉर्जिंग वगैरह वाली कंपनीज़ हैं। और अगर सेक्टर वेटेज की बात की जाए तो इसमें 96.38 परसेंट कंपनीज़ जो automobile सेक्टर से हैं और बाकी की 3.62 परसेंट जो कि भारत फॉर्ज है वो आ, उसमें से है, इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चरिंग में से। और अगर इसकी प्राइस अर्निंग और प्राइस टू बुक रेशियो देखी जाए तो इसका जो Nifty Auto Index की 58.86 है प्राइस अर्निंग रेशियो, अगर निफ्टी 50 की देखी जाए तो 24.43 है, तो उस हिसाब से ये थोड़ा एक्सपेंसिव लगता है वैल्यूएशन वाइज। पीबी रेशियो भी इनकी ऑन द हायर साइड है और डिविडेंड यील्ड इनकी 1.16 परसेंट है, यानी कि जो भी कंपनीज इसमें इंक्लूडेड हैं वो लगभग 1.16 परसेंट एनुअल इसमें डिविडेंड देती हैं। वहीं निफ्टी 50 की जो कंपनीज हैं वो 1.19 परसेंट देती हैं। और अगर बात की जाए कि भाई Auto Index में कंपनीज कैसे सेलेक्ट की जाती हैं, तो इसमें जो भी कंपनीज होती हैं उसको हर छह महीने पे इसमें रिव्यू किया जाता है। जो भी जनवरी और जुलाई एंड का डेटा होता है उसके हिसाब से कंपनीज को सेलेक्ट किया जाता है और वो last trading day of March और सितंबर से इफेक्टिव हो जाती हैं। और इसमें जो भी कंपनी सेलेक्ट की जाती हैं वो निफ्टी 500 में होनी चाहिए, यानी कि टॉप 500 कंपनीज में से होनी चाहिए। मिनिमम नंबर ऑफ stocks 10 होने चाहिए ताकि डाइवर्सिफिकेशन रहे, जैसे कि अभी 15 है मिनिमम, लेकिन 10 होने चाहिए। और जो कंपनीज इसमें सेलेक्ट की जाती हैं वो सभी automobile सेक्टर से होती हैं। इसके अलावा जो इसमें कंपनी सेलेक्ट की जाती हैं वो फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन के बेसिस पे की जाती हैं। फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन मतलब कि अगर टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन में से हम प्रमोटर का शेयर हटा दें तो वो फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन होता है, तो उसके हिसाब से इनको वेटेज दी जाती है। तो इस टाइम पे मारुति सुजुकी का सबसे ज्यादा फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन है, तो उनकी सबसे ज्यादा वेटेज है। इसके अलावा इसमें क्योंकि ऐसा ना हो कि कुछ ही कंपनीज के ऊपर ये इंडेक्स चले, तो उसके लिए कुछ और रूल्स हैं, जैसे कि कोई भी एक सिंगल कंपनी की वेटेज 33 परसेंट से ज्यादा नहीं हो सकती और टॉप थ्री कंपनीज की जो वेटेज है टोटल मिला के 62 परसेंट से ज्यादा नहीं हो सकती। अगर ऐसा होता है तो उनको एडजस्ट किया जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि अभी सबसे ज्यादा 19.17 परसेंट मारुति सुजुकी की है जो कि 33 परसेंट से कम है, और अगर हम तीनों को ऐड करें तो ये लगभग 52 परसेंट के आसपास आती है जो कि 62 परसेंट से कम है। और अब अगर हम बात करें इनकी हिस्टोरिकल परफॉर्मेंस की, तो पिछले अगर 10 साल का अगर हम डेटा एनालाइज करें तो पहले छह साल में आप इस चार्ट में देख सकते हैं जो ब्लू कलर में है वो निफ्टी ऑटो की टोटल रिटर्न है, यानी कि जो भी प्राइस में इनकी रिटर्न मिली है प्लस जो भी डिविडेंड वगैरह दिया गया है, तो यानी कि टोटल रिटर्न को कंपेयर किया गया है निफ्टी 50 इंडेक्स की टोटल रिटर्न से। तो आप देख सकते हैं कि 2012 से 2017 तक हर साल में निफ्टी ऑटो ने निफ्टी 50 को आउट परफॉर्म किया, यानी कि इन्होंने ज्यादा रिटर्न दी। लेकिन 2018 से लेकर के 2021 तक चारों साल में निफ्टी ऑटो की जो परफॉर्मेंस है वो निफ्टी 50 से खराब रही। हालाँकि दो साल में पिछले आप देख सकते हैं।
कि पहले तो ये नेगेटिव थी 2018-19 में ऑटो की परफॉर्मेंस नेगेटिव थी, लेकिन अब पॉजिटिव हुई है, बट अभी भी ये निफ्टी फिफ्टी से पीछे है। और उसके पीछे का अगर कारण देखा जाए तो पीछे कंज्यूमर डिमांड में ज्यादा बढ़ोतरी नहीं देखी गई थी, उसके बाद इलेक्ट्रिक व्हीकल आने से जो रेगुलर व्हीकल है उनकी डिमांड कम हुई थी और सप्लाई साइड कंस्ट्रेंट थे, जैसे कि अभी सेमीकंडक्टर वगैरह का इशू आपने सुना होगा। और इसके अलावा ICICI Pru जो Mutual Fund है उन्होंने अपने प्रोस्पेक्टस में मेंशन किया है कि जो automobile कंपनी होती हैं वो साइक्लिकल्स होती हैं, यानी कि ये कभी चलती हैं और कभी फिर इसमें रिसेशन आ जाता है। तो इसमें नॉर्मली ये जो साइकिल फॉलो करती हैं वो होता है एक्सपेंशन का, फिर पीक आता है, फिर रिसेशन आता है और फिर रिकवरी आती है। तो अगर अभी हम देखें तो रिसेशन आया था जब कोविड के बाद, और या उससे पहले भी थोड़ा सा रिसेशन देखा जा रहा था, और अब ऐसा लग रहा है कि रिकवरी की साइड है। तो आने वाले टाइम में इस हिसाब से इसमें एक्सपेंशन और पीक आ सकता है, तो यहाँ से ये कंपनीज अच्छा कर सकती हैं। और इसके अलावा अगर इनकी कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट की बात की जाए तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हर साल में इन्होंने निफ्टी ऑटो का जो इंडेक्स है इसमें रेड कलर में है, तो इन्होंने निफ्टी फिफ्टी से कम रिटर्न दिया, चाहे एक साल हो, तीन साल हो, पांच साल हो या दस साल हो। तो एक साल में इनकी 20.34% की कैगर है और तीन साल में 7.23% की, फाइव इयर्स में 4.88% की, लेकिन टेन इयर्स में 13.65। तो टेन इयर्स में इनका जो गैप है वो सबसे कम है निफ्टी फिफ्टी के मुकाबले में। और अब अगर हम कुछ और पॉजिटिव्स की बात करें ऑटो सेक्टर की, तो ऑटो सेक्टर एक टर्न अराउंड के लिए रेडी है, क्योंकि जो भी कोविड की वजह से इनका बिजनेस इंपैक्ट हुआ था वो अब नॉर्मलिसी की तरफ जा रहा है। दूसरा, इनके जो वैल्यूएशन है वो अभी काफी ज्यादा डिस्काउंट पे हैं, जबकि दूसरे सेक्टर से कंपेयर करें तो ये अभी डिस्काउंट पे हैं, जबकि दूसरे सभी सेक्टर्स में वैल्यूएशन थोड़े ओवर प्राइस लगते हैं। तो अगर इनका ऑटो सेक्टर की बात की जाए तो इनकी जो पीबी रेशियो है वो 4.4 टाइम्स के आसपास है, जबकि पिछले 10 साल की अगर एवरेज देखी जाए तो वो 5 टाइम्स थी। तो यानी कि अपने 10 साल की एवरेज से अभी कम पे अवेलेबल है। इसके अलावा जो मार्जिन और रिटर्न रेशियोज हैं वो इंप्रूव होने के चांसेस हैं, जैसे कि साइक्लिकल रिकवरी आएगी क्योंकि अभी रिकवरी की साइड है, फिर उसके बाद अगर एक्सपेंशन और पीक आता है तो आने वाले टाइम में हम देख सकते हैं कि इनके मार्जिन और रिटर्न रेशियो इंप्रूव हो सकते हैं। उसके अलावा आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने बोला है कि फास्टर वैक्सीनेशन की वजह से जो वर्क प्लेसेस हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं, वो रिवाइव होंगे, वहां पे ट्रांसपोर्टेशन रिक्वायरमेंट जो थी उसका रिवाइवल होगा, इस वजह से थ्री व्हीलर, बसेस और स्कूटर की डिमांड बढ़ेगी। इसके अलावा एक्सपर्ट्स ये मान रहे हैं कि आप इसमें अगर invest करना चाहते हैं तो वो आपका टैक्टिकल डिसीजन होना चाहिए, यानी कि टैक्टिकल वाइज अगर आपको लगता है कि भाई इसमें अच्छी खासी गिरावट आ गई है, बाय ऑन डिप्स अगर आप नॉर्मली शेयर को करते हैं, आप कॉन्ट्रा कॉल लेना चाहते हैं, क्योंकि फंडामेंटल अभी आपको खराब लगेंगे, लेकिन अगर आप कॉन्ट्रा कॉल लेना चाहते हैं तो आप एक्सपर्ट के हिसाब से 10% के आसपास अपने जो टोटल पोर्टफोलियो का, जो भी इक्विटी का पोर्टफोलियो है उसका इसमें invest कर सकते हैं।
और अब अगर हम बात करें कि क्या आपको इसमें invest करना चाहिए या नहीं, तो सबसे पहले अगर हम ऑटो सेक्टर के इश्यूज की बात करें तो ऑटो सेक्टर पिछले कुछ टाइम से बड़े ही टफ टाइम से गुजरा है, क्योंकि कोविड 19 पैंडेमिक आया था, उसकी वजह से जो इंडिविजुअल थे या जो कॉर्पोरेट्स की रिक्वायरमेंट थी व्हीकल परचेजेस की, उसको पोस्टपोन किया गया। उसके अलावा जब ये इकोनॉमी दोबारा से खुलने लगी सेकेंड वेव के बाद, तो सप्लाई चेन इश्यूज आ गए। आपने सुना होगा सेमीकंडक्टर शॉर्टेज थी, चिप नहीं मिल रही थी, तो उसकी वजह से इनकी प्रोडक्शन इंपैक्ट हुई, जिससे कि अल्टीमेटली रेवेन्यू पे इंपैक्ट पड़ा। इसके अलावा जो पीछे कमोडिटी के प्राइसेस हैं, जैसे कि स्टील के या जो भी रॉ मटेरियल ये कंपनीज यूज करती हैं, वो बहुत ज्यादा बढ़ गए थे। तो उस वजह से इस इस सेक्टर ने पिछले कुछ टाइम से अपना बुरा टाइम देखा है। लेकिन अगर हम रोड अहेड की बात करें, यानी कि पॉजिटिव देखने की कोशिश करें, तो अब ये जो इनका बुरा टाइम है वो ऐसा लग रहा है कि खत्म होने को आ रहा है। इकोनॉमी दोबारा से दुनिया भर की खुल रही है। इसके अलावा कमोडिटी प्राइसेस भी अब थोड़े से स्टेबलाइज हो रहे हैं और ओमिक्रोन जो वेरिएंट आया है एंड ऑफ 2021 में, उसका भी इम्पैक्ट इतना ज्यादा नहीं देखा जा रहा हेल्थ पे, तो ऐसा नहीं लगता है कि वो दोबारा से लॉकडाउन की तरफ कंप्लीटली भेज देगा। हालाँकि कुछ कुछ रेस्ट्रिक्शन है, बट उम्मीद की जा रही है कि ग्लोबल इकोनॉमी जल्दी ही ट्रैक पे वापस आ जाएगी। उसके अलावा जैसे कि ये साइक्लिकल सेक्टर है, साइक्लिकल सेक्टर का मतलब कि इसमें पीक भी आएगा फिर इसमें डाउन भी आएगा, और अभी अगर इनका डाउन चल रहा है तो उस हिसाब से आगे आने वाले टाइम में इसका पीक भी आना चाहिए, तो उस हिसाब से कॉन्ट्रा कॉल ली जा सकती है। और अब अगर बात की जाए कि भाई इसमें क्या-क्या रिस्क हो सकते हैं और इसके ऑल्टरनेटिव क्या हैं, कि अगर हम ऑटो सेक्टर में एक्सपोजर चाहते हैं लेकिन हम रिस्क नहीं लेना चाहते, तो इसमें जो सबसे बड़ा रिस्क वही है कि अभी पीछे ये आउट ऑफ फेवर सेक्टर रहा है, यानी कि फंडामेंटली ये बिल्कुल भी आपको अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन अगर आपको विश्वास है कि भाई आने वाले टाइम में इनकी डिमांड बढ़ेगी, साइक्लिकल सेक्टर वाले कॉन्सेप्ट पे विश्वास है, तो आप इसमें ले सकते हैं, लेकिन आपको रेडी होना चाहिए कि इसमें वॉलेटिलिटी रह सकती है। और अगर आप इसमें डायरेक्टली invest नहीं करना चाहते तो आप किसी भी अगर लार्ज कैप फंड में करते हैं तो उसमें भी अगर आप हाई लेवल पे देखें तो लगभग पाँच परसेंट के आसपास ऑटो और Auto ancillary सेक्टर में जाता है, क्योंकि कुछ कंपनीज हैं जो कि जैसे टाटा मोटर्स, मारुति वगैरह, जो कि सभी लार्ज कैप फंड्स में नॉर्मली होती हैं। इसके अलावा अगर आप निफ्टी हंड्रेड का इंडेक्स ले, यानी कि टॉप हंड्रेड कंपनीज का, तो उसका भी जो 4.4 परसेंट का एलोकेशन है वो ऑटो और Auto ancillary सेक्टर में होता है। तो अगर आप थोड़ा बहुत ऑटो सेक्टर में एक्सपोजर चाहते हैं तो आप एक लार्ज कैप फंड ले सकते हैं। उसके अलावा अगर आप स्पेसिफिकली चाहते हैं कि नहीं मेरे को तो पूरा का पूरा ही ऑटो सेक्टर में लेना है क्योंकि बाय ऑन डिप्स वाला मौका लग रहा है, तो आप अगर, क्योंकि ये जो Auto ETF होंगे पैसिव फंड होंगे, जैसे जैसे ऑटो इंडेक्स चलेगा वैसे वैसे ही चलेंगे। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि कोई एक्सपर्ट आपके फंड को मैनेज करे तो आप एक Mutual Fund आता है यूटीआई का ट्रांसपोर्टेशन एंड लॉजिस्टिक्स फंड के नाम से, जो कि एक एक्टिवली मैनेज्ड फंड है, यानी कि इसमें एक फंड मैनेजर होगा जिसको जो कि डिसीजन लेगा, वो एक्सपर्ट होगा, तो आप उस पर भरोसा कर सकते हैं। और इसमें भी ज्यादातर आप देखेंगे कि ऑटो और Auto ancillary stocks में invest किया जाता है। इसके अलावा कुछ ट्रांसपोर्टेशन और लॉजिस्टिक सेक्टर में भी किया जाता है, लेकिन 80 परसेंट इनकी Investment ऑटो और Auto ancillary में होती है। और इसकी अगर पिछले पाँच साल की रिटर्न देखें तो 7.2 परसेंट रही है। तो एज एन ऑल्टरनेटिव अगर आपको लग रहा है कि भाई इसमें बहुत रिस्क हो सकता है, आप ढंग से एग्जिट नहीं कर पाएँगे, एंट्री का टाइम गलत हो सकता है, तो आप एक Mutual Fund यूटीआई वाले में भी अप्लाई कर सकते हैं। इनका मेजर एक्सपोजर ऑटो में है। और वीडियो क्लोज करने से पहले मैं हमेशा की तरह डिस्क्लेमर दूँगा कि जो भी व्यूज थे वो मेरे पर्सनल थे। अगर आप इसमें invest करना चाहते हैं तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात कीजिए, उसके बाद अगर आप कंफर्टेबल फील करते हैं तभी आप इसमें invest कीजिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.